रोज़ रोज़ एक ही जैसा काम करके हम बोर हो जाते हैं। इन्हें हम tips के थ्रू करें तो हमारा काम भी आसान हो जाए और हमारे समय की भी बचत हो। Hi everyone, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ रोज़ की तरह आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज आपके लिए बिल्कुल new tips and tricks लेकर आई हूँ। देर न करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। पहला जो मेरा टिप है, जब भी हम इस तरह से बच्चों को टिफ़िन देते हैं तो कभी कभी क्या होता है, पराठे देते हैं तो उसके साथ साथ तो स्पून वगैरह नहीं देते हैं, लेकिन जब पोहे वगैरह, मकरोनी वगैरह या इस तरह की कोई चीज़ देते हैं तो उसके साथ हम स्पून देते हैं तो स्पेस नहीं रहता है। तो बाहर अगर आप इस तरह से बच्चों को टिफ़िन में स्पून देंगे तो स्पून जो है गंदा हो जाता है सारा बैग के अंदर। तो आपको क्या करना है, इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा फॉइल पेपर को कट कर लेना है। तो थोड़ा सा फॉइल पेपर अगर इस तरह से हम पूरा इस तरह से हम नहीं लगाएँगे, ऊपर की साइड ही हमें पहले लगा लेना है। तो ऊपर की साइड अगर इस तरह से स्पून को आप पैक कर देंगे और उसके बाद थोड़ा फॉइल पेपर नीचे की साइड पैक कर देंगे तो फॉइल पेपर से स्पून है बिल्कुल भी गंदा नहीं होगा। और जो बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं आप इस तरह से स्पून स्पून इसके ऊपर भी रखकर, टिफ़िन के ऊपर भी रखकर इस तरह से बच्चों को स्पून दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से जो बैग के अंदर अगर टिफ़िन रखते हैं बच्चे तो हम स्पून अगर भेजते हैं बच्चों को तो स्पून है, पोहे वगैरह या फिर मकरोनी वगैरह या इस तरह से कोई सी भी जो चीज़ें हम भेजते बच्चों को देते हैं तो क्या होता है, स्पून अंदर भी रखते हैं गंदा हो जाता है या फिर बाहर रखते हैं तब भी गंदा हो जाता है। बाहर क्या होता है, बैग वगैरह में भी डस्ट वगैरह लग जाती है। तो अब इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा फॉइल पेपर ऊपर और नीचे लगाकर, और अब क्या करना है, इस फॉइल पेपर के लगाने के बाद आपको ले लेना है एक रबड़ बैंड। रबड़ बैंड से इस तरह से टिफ़िन को पैक कर देना है और बच्चों के जो बैग है उसके अंदर आपको इस तरह से टिफ़िन दे सकते हैं। इससे स्पून भी गंदा नहीं होगा, इसमें स्पून के अंदर कोई भी जर्म्स वगैरह, कीटाणु वगैरह है वो भी नहीं लगेंगे। तो फ्रेंड्स, अगला जो मेरा टिप है, हमें ले लेना है एक बाउल और मैंने यहाँ पे ले लिया है एक बड़ा स्पून बेसन का। तो अगर आपको ज़्यादा सॉल्यूशन बनाना है तो इसकी क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा ही सॉल्यूशन बता बता रही हूँ आपको बनाकर। अब क्या करना है, इसमें हमने डाल दी है मलाई। तो थोड़ी सी मलाई डाल दी है और थोड़ा सा डाल देना है नींबू का रस। तो पाँच छः बूंद मैंने इसके अंदर नींबू का रस डाल दिया है और इसके बाद हमें डाल देना है इसके अंदर गुलाब जल डाल देना है, लेकिन उससे पहले हमें इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। तो ये अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा क्योंकि थोड़ा सा हमें लिक्विड फॉर्म में बनाना है। अब इसके अंदर हमें थोड़ा सा गुलाब जल है वो डाल देना है। तो फ्रेंड्स, ये चारों जो चीज़ें हमने इसके अंदर डाली है तो क्या होता है, कईयों की जब आँखों के नीचे झाइयाँ पड़नी स्टार्ट हो जाती है, फेस पर झाइयाँ या फिर फेस पर कालापन आ जाता है, और हाथ और पैर जो होते हैं, हम मार्केट वगैरह जाते हैं, धूप के कारण भी अगर काफ़ी ज़्यादा कालापन आ जाता है हाथ पैरों में भी तो क्या करना है आपको, ये आप फेस पे भी अप्लाई कर सकते हैं, अपने दोनों हाथों पे भी इस तरह से ये अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने थोड़ा सा गुलाब जल डालकर इसमें थोड़ा सा इसको लिक्विड बना लिया है। अब अब मैं आपको हाथ पे इस तरह से लगा के बता रही हूँ, आपको अपने पूरे फेस पे भी आपको ये अप्लाई कर लेना है। पाँच या दस मिनट के बाद फेस को आपको वॉश कर लेना है। तो फ्रेंड्स, ये इसके अंदर जो गुलाब जल जो है और इसके अंदर जो हमने बेसन और मलाई ऐड की है, उससे फेस की झाइयाँ वगैरह है दूर हो जाती है, कालापन जो होता है वो दूर हो जाता है। तो इस तरह से अगर आप हफ्ते में एक बार इसको लगाएंगे तो आपका फेस जो है एकदम से ग्लो करने लग लग जाएगा, क्योंकि हमने इसके अंदर मलाई वगैरह भी ऐड की हुई है और नींबू से क्या होता है, झाइयाँ वगैरह कालापन भी दूर हो जाता है। तो अब मैं इसको वॉश करके बता रही हूँ, पाँच या दस मिनट के बाद मैंने अपने हाथों को वॉश कर लिया है। तो देख सकते हैं हाथ एकदम से वाइट हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, मेरा अगला जो टिप है, क्या होता है, जब भी हम इस तरह से कोई भी चीज़ का यूज़ करते हैं, बेसन वगैरह या कुछ भी, थोड़ा सा खोलने के बाद हम इससे यूज़ करने के बाद इस पैकेट को हम ऐसे ही रख देते हैं। तो क्या होता है, इसके अंदर नमी आ जाती है। बरसात के मौसम में तो अक्सर नमी आ जाती है, या फिर इस पैकेट के अंदर कभी-कभी जो होते हैं कीड़े वगैरह वो भी जाने का डर रहता है। तो आपको क्या करना है, हल्का सा ही स्पून जो है इसको हमने नाइफ़ को गर्म कर लिया है। बस हल्का सा ही नाइफ़ को गर्म करने के बाद जहाँ पर आपने जो इस थैली को ओपन किया हुआ है वहाँ पर ऊपर की साइड आपको हल्का सा इस तरह से नाइफ़ है दबाकर चला देना है। ऐसा करने से ये होगा कि जो ये थैली है एकदम से चिपक जाएगी और आपको वापस से इसे कोई भी मतलब रबड़ वगैरह लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने इसके अंदर जो हल्का सा इसमें नाइफ़ से ये थैली को चिपका दिया था और अब बिल्कुल भी इसके अंदर जो है बेसन वगैरह जो है वो नहीं गिर सकता है। इस तरह से मैदे वगैरह की थैली होती है या कोई भी थैली हो, तो थोड़ा सा इसको आप लेने के बाद इस तरह से आप वापस पैक करके रख सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट जो मेरा टिप है, हमें ले लेनी है इस तरह से कोई भी एकदम से साफ़ पॉलीथीन ले लेनी है। अगर साफ़ नहीं है तो उसे वॉश करके और आप धूप में सुखाकर, तो बिल्कुल साफ़ पॉलीथीन मैंने इस तरह से ले ली है। अब क्या करना है, जो ऊपर का हिस्सा है वो तो वैसे भी पॉलीथीन का खुला ही रहता है, साइड से हमें इस तरह से एक हिस्सा है पॉलीथीन का और काट लेना है। इस साइड का हिस्सा हमें इस तरह से कैंची से कट कर लेना है और ऊपर का जो हिस्सा होता है वो भी जो पॉलीथीन का खुला ही रहता है। अब क्या करना है, हमें जहाँ पर हमें कट किया है कैंची से, उसे हमें इस तरह से रखने के बाद नाइफ़ को कर लेना है गरम। तो मैंने नाइफ़ को कर लिया है गरम और थोड़ी थोड़ी दूरी पर हमें इस तरह से नाइफ़ चला लेना है। इस तरह से नाइफ़ चलाने से ये होगा कि जो ये थैली है आपस में चिपकती रहेगी, क्योंकि नाइफ़ को मैंने गरम कर लिया था और इसके बाद थैली के जो है इसके थोड़ी थोड़ी दूरी पर इस तरह से नाइफ़ को करते रहेंगे तो बिल्कुल अच्छी तरह से ये थैली है चिपक गई है। तो फ्रेंड्स देखिए क्या होता है, जब हम बाहर जाते हैं कहीं घूमने वगैरह, ट्रेवल वगैरह में, या फिर कभी-कभी बाहर, कभी हम शादी वगैरह में भी कहीं बाहर होती है शादियाँ वगैरह, या फिर कहीं बाहर घूमने वगैरह जब हम जाते हैं तो अपने इस तरह से ब्रश को अलग-अलग रख कर और अपने बैग में कैरी करके लेकर जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये छोटा सा आइडिया है लेकिन बहुत ही काम का आइडिया है। इस तरह से क्या होगा कि जो ये ब्रश हैं आपस में एक दूसरे से टच भी नहीं होंगे और अलग-अलग रहेंगे। तो इस तरह से सारे फैमिली मेम्बर के ब्रश है अलग-अलग रख सकते हैं, क्योंकि हमने इसको अलग-अलग नाइफ़ से जो थैली को अलग-अलग कर लिया था। और इस तरह से पैक करने के बाद एक रबर बैंड लगाकर आप बैग में अच्छी तरह से कैरी करके लेकर जा सकते हैं। तो क्योंकि जो हम इसके अंदर मैंने ब्रश रखे हुए हैं सब अलग-अलग हैं और अलग-अलग रखने का ये फ़ायदा होता है कि एक दूसरे से ये ब्रश टच नहीं हो पाए हैं। आई होप आपको मेरा ये वाला टिप पसंद आया होगा। नेक्स्ट वाला जो मेरा टिप है कि ये जब भी गैस होता है, कईयों का जो गैस होता है, जो उसका बाहर से क्या होता है गैस निकल निकलनी चालू हो जाती है। तो फ्रेंड जो मेरा जो ये गैस है इसमें बिल्कुल भी गैस जो है बाहर नहीं निकल रही है। मैंने इसको गैस को ओपन करके आपको बता दिया था। तो जिसका जो इस तरह से जो बर्नर है, बर्नर में से अगर गैस बाहर निकल रही हो नीचे की साइड, तो आपको इस तरह से लगा लेने हैं साबुन। तो थोड़ा सा मैंने इस तरह साबुन की एक एक लेयर है लगा लेना है। इससे क्या होगा कि जब भी गैस है आप चालू करेंगे तो बर्नर में जो गैस बाहर आती है, जिससे क्या होता है जो प्रॉपर खाना वाना हम बना नहीं सकते हैं, प्रॉपर गैस है हमारी ऊपर की साइड नहीं आ पाती है, जहाँ हमने कुकर वगैरह या फिर कोई भी कढ़ाई वगैरह रखी होती है। इससे गैस की भी काफ़ी वेस्टेज होती है। इस तरह से आप दोनों साइड थोड़ा सा साबुन लगा देंगे तो जो गैस का बर्नर है बिल्कुल ठीक, इसमें गैस ऊपर की साइड ही आग आएगी, साइड में जो आग आ जाती है बिल्कुल भी नहीं आएगी। तो थोड़ा थोड़ा सा मैंने लेके एक लेयर साबुन की लगा दी है। इस तरह से आप ये tips अपनाकर अपनी गैस की भी बचत कर सकते हैं। आई होप आपको मेरे ये सारे टिप पसंद आए होंगे। मैं तो मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।